नमस्कार दोस्तों, पिछले पार्ट में हम लोग centrifugal compressor के वर्किंग प्रिंसिपल को समझे थे और इस डिस्कशन के दौरान ही हम लोग देख लिए थे इंपेलर कैसा होता है, Diaphragm कैसा होता है, Diffuser कैसा होता है। इस पार्ट में हम लोग centrifugal compressor के construction को और अच्छे से समझेंगे और उसके और भी डिफरेंट पार्ट्स को अच्छे से देखेंगे, पहचानना सीखेंगे, कहाँ पे पोजीशन होता है वो भी देखेंगे, पर्पस क्या होता है ये भी समझेंगे। बेसिकली हम लोग बात करेंगे मैकेनिकल सील कहाँ होता है, journal bearing और थ्रस्ट बियरिंग कहाँ होता है, इसका क्या पर्पस होता है, Rotor किसको बोलेंगे, Rotor के पार्ट्स क्या क्या होंगे, Stator क्या किसको बोलते हैं, इसमें स्पेसर होता है वो कहाँ पे होता है, जो भी है इसके सारे पार्ट्स को अच्छे से समझेंगे। इसके बाद लास्ट में हम लोग डिफरेंट केसिंग टाइप्स जो होते हैं कंप्रेसर के, जैसे MCL type, DMCL type, BCL type, इसके बारे में हम लोग डिटेल में समझेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो इंपेलर है, इस साइड आपका ऑब्वियसली इंपेलर होगा, उसके बाद जो ये सेक्शन है ना, इस सेक्शन में देखिए क्या क्या है। अब जो कि फ्लूइड जो है यहाँ से सक हो रहा है या डिस्चार्ज होगा जो भी है, वो फ्लूइड जो है, जो भी गैस है वो इस साइड ना आए, उसके लिए एक यहाँ पे क्या रहता है, लैब्रिंथ सील रहता है। वो क्या करता है कि फ्लूइड को वापस इधर ना आने देता है, मतलब प्रोसेस गैस को, और फिर फर्दर और ना आए उसके लिए यहाँ पे मैकेनिकल सील भी लगाया रहता है। तो मैकेनिकल सील और लैब्रिंथ सील कैसे काम करता है उसके लिए आप मेरा सील वाला, Dry Gas Seal वाला वीडियो देख लीजिए, उसमें बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। फिर फर्दर जो रेडियल शाफ्ट का रेडियल मूवमेंट रोक, रोकने के लिए यहाँ पे journal बियरिंग्स है, ठीक है। मतलब क्या है, अगर ये शाफ्ट है, शाफ्ट जो है अगर शाफ्ट जो है अगर रेडियली मूव करेगा, मतलब ऊपर और नीचे अगर वाइब्रेट होगा तो क्या होगा, अगर ऊपर जाएगा तो केसिंग के ऊपर टकराएगा, जिसकी वजह से प्रॉब्लम हो सकता है। और उसी तरह शाफ्ट जो है एक्सियली भी मूव कर सकता है, ठीक है, आगे या पीछे। तो आगे या पीछे भी अगर मूव करेगा तो फिर वो आ, क्या होगा, एक इंपेलर और दूसरे इंपेलर के बीच में जो आपका ये Diaphragm है उसके बीच में ये टकराएगा तो Diaphragm और इंपेलर भी एक दूसरे को खा जाएंगे। मतलब समझ रहे हैं ना कि एक्सियल और रेडियल मूवमेंट आपका नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज जैसे है ना, ये आपका एक Rotor है ना, Rotor स्टेशनरी पार्ट से टकराना नहीं चाहिए। अगर ये आगे पीछे मूव करेगा तो क्या होगा, ये स्टेशनरी पार्ट से टकराएगा, तो ये चीज ना हो तो इसके लिए एक्सियल मूवमेंट नहीं हो। उसी तरह ऊपर या नीचे केसिंग से भी ना टकराए तो इसके लिए भी रेडियल मोशन ना हो, तो रेडियल और एक्सियल मोशन ज्यादा ना हो उसके लिए बियरिंग्स यूज होते हैं, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे इंपेलर है तो इंपेलर का यहाँ पे आपका आ जाएगा सील, और सील यहाँ पे उसके बाद journal bearing है, और ये आपका थ्रस्ट कॉलर, यहाँ पे थ्रस्ट बियरिंग आएगा। अब थ्रस्ट बियरिंग एक्सियल थ्रस्ट को कैसे बचाता है इसके बारे में हम एक्सियल थ्रस्ट के ऊपर अच्छे से बात करेंगे, जहाँ पे हम डिफरेंट वे बताएंगे, जैसे बैलेंस ड्रम यूज होता है, किस तरह से सक्शन डिस्चार्ज कॉन्फ़िगरेशन कर दिया जाता है जिससे एक्सियल थ्रस्ट कम होता है, इसके बारे में एक डिफरेंट पार्ट में बात करेंगे। अभी आप सारे पार्ट को समझिए कि देखिए क्या क्या है। एक तो आपका यहाँ से आपको क्या समझ में आ रहा है कि जो पहले तो एक लैब्रिंथ सील है, उसके बाद मैकेनिकल सील, उसके बाद जर्नल बियरिंग, यहाँ पे थ्रस्ट कॉलर आकर के थ्रस्ट बियरिंग आएगा, ठीक है। उसी तरह दूसरे साइड, दूसरे साइड भी एक मैकेनिकल सील होगा और जर्नल बियरिंग होगा, उधर थ्रस्ट बियरिंग नहीं होगा। तो थ्रस्ट बियरिंग एक साइड रहता है, जर्नल बियरिंग दोनों साइड, मैकेनिकल साइड भी दोनों साइड रहेगा, माने ड्राइविंग साइड और नॉन ड्राइविंग साइड दोनों रहेगा। अब जो ये जर्नल बियरिंग होता है ना, जर्नल बियरिंग का मैं आपको एक और इमेज दिखाऊं जिससे आपको और ये देखिए जर्नल बियरिंग में ना जो ये ये है ना, ये टिल्टिंग पैड्स होता है और इसी के ऊपर शाफ्ट रहता है। ये टिल्टिंग पैड मूव भी कर सकता है और यहाँ पे जो होल दिख रहा है ना, यहाँ से ऑयल आता है, ठीक है। ये ऑयल आता है, ऑयल का अगर फ्लो फ्लो सर देखो तो ऑयल यहाँ से आया और इस तरह से ये लुब्रिकेट करता है, इस तरह से शाफ्ट के ऊपर रहता है। तो ये जर्नल बियरिंग रेडियल मोशन को, शाफ्ट के रेडियल मोशन को बचाता है, ठीक है। उसके बाद आप देखो तो थ्रस्ट थ्रस्ट बियरिंग का देखो, यहाँ पे ये थ्रस्ट कॉलर है, यहाँ पे भी थ्रस्ट बियरिंग होगा और एक इस साइड भी थ्रस्ट बियरिंग होगा। एक पार्ट एक्टिव होता है, एक इनएक्टिव होता है। इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट पार्ट में बात करें। तो यहाँ पे जो थ्रस्ट बियरिंग है ना, थ्रस्ट बियरिंग के ऊपर भी इस तरह के टिल्टिंग पैड होते हैं, ये इसके ऊपर लग जाएगा और इसके ऊपर लग करके इसमें जो फ्लूइड का फ्लो हो रहा है वो भी देखिए, यहाँ से ल्यूब ऑयल आएगा और इसके ऊपर फ्लूइड का फ्लो होगा, मतलब ल्यूब ऑयल का फ्लो होगा। तो एनीवे आप समझ में आ गया। अब इसके अलावा एक बैलेंस पिस्टन या बैलेंस ड्रम भी होता है। तो बैलेंस ड्रम कैसे होता है, जैसे इस आप शाफ्ट में देखो तो ये यहाँ पे बैलेंस ड्रम है और उसी तरह ये टरबाइन है, टरबाइन मैंने दिखा है, मेरे पास यही फोटो था। तो ये जो है ना, ये बैलेंस ड्रम है। इसका पर्पस इस तरह से रहता है ना कि ये एक्सियल थ्रस्ट को कम करता है। कैसे करता है इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, अभी रफली समझ लीजिए कि ये एक मान लीजिए इम्पल्स ब्लेड है टरबाइन का। तो यहाँ पे जो प्रेशर है ना, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्रेशर जो है, ये प्रेशर इतना पूरे एरिया में लग रहा है, जबकि इस साइड एरिया कम हो गया, तो ऑब्वियसली नेट फोर्स जो है आपका इस साइड लग जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से एक्सियल थ्रस्ट जो है ना, ये बैलेंस हो जाएगा। समझाता हूँ कैसे। देखिए कोई भी जैसे ये टरबाइन है तो मेन में देखा जाए तो इधर तो एकदम वैक्यूम रहता है, यहाँ पे हाई प्रेशर है, तो ये हाई प्रेशर का फ्लूइड इस साइड जो आ रहा है ना, तो मेन अगर इंपेलर ब्लेड के ऊपर देखा जाए तो मेन एक थ्रस्ट इस डायरेक्शन में है। तो ये क्या होगा कि इंपेलर को इस डायरेक्शन में, पूरे इंपेलर और शाफ्ट को इस डायरेक्शन में मूव करने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो वो ना हो, इसके लिए आप एक इस डायरेक्शन में भी, अपोजिट डायरेक्शन में भी फोर्स क्रिएट करना चाहते हैं। तो उसके लिए बैलेंस ड्रम की मदद से कैसे कर रहे हैं कि यहाँ पे जो कई तरह से बैलेंस ड्रम हो सकता है, जैसे कि यहाँ पे जैसे एक और दिखा रहा हूँ, मतलब कई तरीके से हो सकता है। बेसिकली क्या रहेगा उसमें फोर्स इस तरह से रहेगा कि अब इस इसी में देखो इम्पल्स ब्लेड में यहाँ पे पूरा एरिया में इस इस प्रेशर का फ्लूइड लग रहा है, जबकि इस साइड में आधा एरिया में ही लग रहा है, तो एक नेट फोर्स इस डायरेक्शन में भी हो गया, तो एक तरह से एक्सियल थ्रस्ट बैलेंस हो गया। उसी तरह यहाँ पे बैलेंस ड्रम है, यहाँ पे क्या है डिस्चार्ज साइड में इस तरह के शाफ्ट में डिस्चार्ज साइड में एक बैलेंस ड्रम रहता है। तो क्या होता है, कैसे काम करता है मैं बताऊं।
अगर हाँ, इसमें आप ऐसे सोचो अगर ये डिस्चार्ज साइड है तो फ्लूइड का जो डिस्चार्ज हो रहा है तो ऑब्वियसली एक नेट थ्रस्ट इस साइड में है, क्योंकि यहाँ पे इंपेलर पे अगर हाई प्रेशर लग रहा है इस साइड और इधर प्रेशर कम लग रहा है, और ये सारे प्रेशर को कैंसिल आउट आउट करोगे तो अल्टीमेटली यहाँ पे एक प्रेशर हाई प्रेशर है और सक्शन साइड से इधर से लो प्रेशर लग रहा है, तो एक नेट थ्रस्ट इस साइड में लग रहा है ना, तो यहाँ पे एक बैलेंस ड्रम लगा दिया। अब वही हाई प्रेशर वाला फ्लूइड जो है यहाँ पे आ गया, अब वो क्या करेगा, इस शाफ्ट को इस साइड में ले जाने की कोशिश करेगा, तो एक थ्रस्ट जो है ना ये बैलेंस हो रहा है, इसलिए इसको बैलेंस ड्रम या बैलेंस पिस्टन भी बोलते हैं। एक्सेल थ्रस्ट में जब बात करेंगे तो इसको डिटेल में समझेंगे। अच्छा, तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया ना, तो अब हम लोग बात करेंगे कि कौन ये सारे पार्ट्स को हम लोग समझ ले कि कौन कौन से पार्ट्स होते हैं। तो ये हम लोग को अगर समझ में आ गया तो अब हम लोग देख लेते हैं कि कौन कौन सा पार्ट जो है, कौन कौन सा पार्ट जो है ये स्टेशनरी है, कौन कौन सा पार्ट रोटरी है, ठीक है। तो इसके लिए आप एक चीज एक चीज देखो, मैंने एक दो पार्ट और है उसको छोड़ दिया था, उसको समझ लेते हैं। आ, कोई एक इमेज चाहिए मुझे, हाँ यहाँ पे देखिए इसका स्टेशनरी पार्ट में क्या क्या आ रहा है। एक तो आ रहा है इनलेट नोजल स्टेशनरी है, डिस्चार्ज नोजल स्टेशनरी है, Diaphragm सेक्शन वो भी स्टेशनरी है, फिक्स है। जो भी शाफ्ट के ऊपर घूम रहा है ना वो रोटरी पार्ट हो गया और उसको Rotor बोलते हैं, और जो भी फिक्स है वो स्टेशनरी पार्ट हो गया, उसको Stator भी बोलते हैं। तो थ्रस्ट बियरिंग जो है वो भी स्टेशनरी, journal bearing वो भी स्टेशनरी, तो ये सभी स्टेशनरी हो गए, ठीक है। शाफ्ट में एंड सील ये स्टेशनरी। अच्छा, शाफ्ट के साथ घूम क्या कर रहा है वो देखिए, आप बोल ही पाओगे क्या क्या घूम रहा है। शाफ्ट के ऊपर जो भी चीजें हैं वो सभी घूम रहे हैं, तो शाफ्ट के ऊपर क्या है, शाफ्ट तो घूम रहा है, उसके ऊपर इंपेलर है तो इंपेलर भी घूम रहा है, ठीक है। बैलेंस ड्रम शाफ्ट के ऊपर ही रहता है तो वो भी घूम रहा है। थ्रस्ट कॉलर जो है वो भी शाफ्ट के ऊपर रहता है तो वो भी घूम रहा है। लॉकिंग रिंग ये क्या होता है अभी देख लेंगे, वो भी घूमता है। स्पेसर क्या होता है ये भी देख लेंगे। तो ये सारी चीजें Rotor होता है। तो स्पेसर और लॉकिंग रिंग को थोड़ा देख लेते हैं। देख, जैसे ये चीज देखिए, ये जैसे शाफ्ट है ना, अब ये इंपेलर है ना, तो इंपेलर का सक्शन अगर इस साइड से हो रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे माने अपोजिट साइड में ना एक स्पेसर रहता है। ये स्पेसर इस इंपेलर को यहाँ पे फिक्स करके रखता है, जैसे ये स्पेसर है, ठीक है, और शाफ्ट को प्रोसेस गैस के कांटेक्ट में आने से भी बचाता है। तो ये हो गया आपका स्पेसर। तो हर एक इंपेलर के पीछे लगा रहेगा स्पेसर, और लास्ट में एक लॉकिंग रिंग रहता है जो कि अल्टीमेटली इंपेलर और बैलेंस ड्रम को एक जगह पे फिक्स करके रखता है। जैसे कि मैं एक और इमेज दिखाऊं, हाँ, जैसे ये देखिए, ये जो रिंग है ना, ये ये आपका लॉकिंग रिंग हो गया। तो यहाँ पे बैलेंस ड्रम हो गया, ये आपका स्पेसर्स हो गया, ये आपका सक्शन हो गया, और ये अल्टीमेटली ये लॉकिंग रिंग हो गया। तो locking ring, balance drum, spacer, ये सभी शाफ्ट के ऊपर है, ये थ्रस्ट कॉलर है, तो ये सारे रोटरी पार्ट हो गया, ठीक है। यहीं पे ये जैसे ये थ्रस्ट कॉलर हो गया, ठीक है, ये आपका सक्शन हो गया, और यहाँ पे इंपेलर के पीछे होगा ये स्पेसर, वो चीज़ यहाँ पे नहीं दिख रही है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गया। तो आशा करता हूँ कि यहाँ तक आपको पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम लोग बात करेंगे डिफरेंट टाइप ऑफ केसिंग्स के केसिंग्स के। जो केसिंग्स होता है ना, वो केसिंग्स भी दो तरह का होता है, एक हॉरिजॉन्टली स्प्लिट केसिंग और एक वर्टिकली स्प्लिट केसिंग। तो हॉरिजॉन्टली स्प्लिट केसिंग में क्या होता है ना कि केसिंग को के अंदर का पार्ट को अगर आपको एक्सेस करना है मेंटेनेंस के लिए तो माने केसिंग को बीच से आप एक तरह से स्प्लिट कर सकते हो, बीच से खोल लेते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए लोअर पार्ट हो गया या अपर पार्ट हो गया। तो ऐसे केस, ऐसे जो केसिंग है इसको हॉरिजॉन्टली स्प्लिट केसिंग कर, बोलते हैं। जितने भी मैंने अभी तक डायग्राम दिखाए थे वो हॉरिजॉन्टली स्प्लिट केसिंग था। और इसमें क्या होगा कि जो फ्लूइड का सक्शन डिस्चार्ज लाइन होता है ना नीचे से होता है, ठीक है, और टॉप्स टॉप्स में कुछ रहता नहीं, इसलिए टॉप पार्ट को आसानी से निकाल लेते हैं और टॉप पार्ट को आसानी से निकालने से ये diaphragm, levelling seal, diffuser, everything access हो जाता है और फिर शाफ्ट को, Rotor को हटा लिया जाता है, ठीक है। तो ये हॉरिजॉन्टली स्प्लिट केसिंग हो गया। अब इसमें आप ध्यान दो कि यहाँ पे क्या है कि एक चीज समझ में आ रहा है कि अगर ये हॉरिजॉन्टली स्प्लिट केसिंग है तो इसका मतलब ये बहुत हाई प्रेशर के लिए डिजाइन नहीं हो सकता, नहीं तो क्या होगा कि कंप्रेसर के केसिंग के दोनों सेक्शन के बीच में यहाँ से गैस लीक हो सकता है। जैसे इसके ऊपर भी केसिंग का अपर पार्ट आएगा ना तो यहाँ से गैस लीक हो सकता है, इसलिए बहुत हाई प्रेशर के लिए डिजाइन नहीं हो सकता है। उसी तरह ये जो Diaphragm है ना, Diaphragm भी हॉरिजॉन्टली स्प्लिट हो गया, मतलब अपर पार्ट ऑफ Diaphragm इसके ऊपर आएगा तो एक एक स्टेज से दूसरे स्टेज के बीच का गैस भी लीक हो सकता है एक दूसरे में, क्योंकि ये जस्ट डायरेक्टली कांटेक्ट में है। तो ये चीज ये चीज़ होने की वजह से हॉरिजॉन्टली स्प्लिट केसिंग जो है ना वो बहुत हाई प्रेशर तक के लिए डिजाइन नहीं होता है। तो यहाँ पे अब इसी चीज़ को देखिए लिखा हुआ है कि हॉरिजॉन्टली स्प्लिट केसिंग जो है वो basically up to 40 atmospheric pressure तक ऐसे करके यूज होता है। अब ये जो हॉरिजॉन्टली स्प्लिट केसिंग होता है ना, उसका नोमेनक्लेचर में ना उसको MCL टाइप का केसिंग बोलते हैं। तो MCL का मतलब क्या होता है, मेरिडियन कंप्रेसर लिबरल कुछ है ये मीनिंग, ठीक है। मतलब MCL लिखा है तो आप समझ लो लोग कि केसिंग जो है हॉरिजॉन्टली स्प्लिट है, ठीक है। उसी तरह कुछ केसिंग होता है जिसमें वर्टिकली स्प्लिट होता है। जैसे इसमें क्या है ना, इसमें बीच में केसिंग को स्प्लिट नहीं कर रहा है, यहाँ से नट बोल्ट से है ये पूरा इंपेलर बंडल और Rotor निकल जाएगा, ठीक है। अब इस तरह के केसिंग को ना BCL टाइप के केसिंग बोलते हैं। यह बहुत हाई प्रेशर तक के लिए यूज हो सकता है। BCL का कुछ एक मीनिंग होता है, ये सब है, ठीक है। तो अब हम लोग अगर ये सारा चीज समझ लिए तो कंप्रेसर का जो नेमिंग है वो समझते हैं कैसे काम करता है। नेमिंग कैसे दिया जाता है, BCL या MCL लिख दिया तो उससे केसिंग का टाइप डिसाइड हो गया। अब इसके जो प्रीफिक्स रहता है, जो प्रीफिक्स रहता है ना वो बताता है कि कितने स्टेज ऑफ का ये कंप्रेसर है। जैसे दो लिखा मतलब दो स्टेज का मतलब है, तो एक बार सक्शन होगा फिर डिस्चार्ज होगा, इंटरकूल होकर फिर से सक्शन होगा फिर डिस्चार्ज होगा, तो ये दो स्टेज का कंप्रेसर है। BCL मतलब ये वर्टिकल कंप्रेसर हो गया। उसके बाद जो से दो डिजिट है ना, ये दिशा ये बताता है इंपेलर का डायमीटर, तो इंपेलर का नॉमिनल डायमीटर बताता है, ठीक है, इन सेंटीमीटर। तो अगर ये थर्टी लिखा है मतलब इस इंपेलर, इसमें जो इंपेलर है उसका डायमीटर है थर्टी सेंटीमीटर नॉमिनल डायमीटर। और उसके बाद जो ये लेटर आता है ना, ये बताता है नंबर ऑफ इंपेलर, तो मतलब इस कंप्रेसर में छह इंपेलर है। और फाइनल जो लेटर रहता है ना वो बताता है कि कितना प्रेशर तक के लिए ये डिस्चार्ज प्रेशर अप टू कितना है। तो जैसे ए है तो उसका डिस्चार्ज प्रेशर 70 से 200 एटमॉस्फेयर तक होता है, उसी तरह डी है तो 500 से 700 एटमॉस्फेयर तक, इस तरह से रहता है। तो अगर ये इस तरह से नेमिंग है तो आप आराम से बता सकते हो कि ये two stage vertical split casing compressor है जिसका डायमीटर है इम्पेलर का 30 सेंटीमीटर, 6 इम्पेलर है और ये बहुत हाई प्रेशर के लिए डिजाइन नहीं है, अप टू सेवन सेवेंटी से 200 एटमॉस्फेयर इस तरह से डिजाइन है। अच्छा, अब कुछ रियल इमेज भी देख लेते हैं। ये देखिए, ये एक हॉरिजॉन्टली स्प्लिट centrifugal compressor है। यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ से ना ये देखिए स्प्लिट है, तो ये नट बोल्ट खोल करके ना ऊपर वाला पार्ट को हटाया जा सकता है और आराम से Rotor जो है तब एक्सेस हो जाएगा। ठीक है, इस तरह के जो कंप्रेसर है उसका नाम MCL है। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पे मैं बोलना भूल गया था, कुछ कंप्रेसर का नाम देखिए DMCL भी लिखा रहता है। DMCL मतलब क्या होता है, डबल सक्शन, और MCL मतलब हॉरिजॉन्टली स्प्लिट, मतलब हॉरिजॉन्टली स्प्लिट ही है बट उसका सक्शन दोनों साइड से आ रहा है। मतलब जैसे यही centrifugal compressor है तो उसका सक्शन इस साइड से भी होगा और वही सक्शन जो है डिवाइड होकर के इस साइड से भी है, दोनों साइड से सक्शन होगा और बीच से अगर डिस्चार्ज होगा तो इस तरह के जो कंप्रेसर है उसको DMCL टाइप बोलते हैं। जैसे आप इस Rotor से देखो तो इस Rotor को आप देख रहे हो, देख पा रहे हो कि ये ये देखिए ये लॉकिंग रिंग है जिसके बारे में मैं बात कर रहा था। तो एनीवे इस Rotor को देखिए तो यहाँ पे देखिए इम्पेलर सक्शन आई है, यहाँ से इंटर हुआ, फिर उसका आउटलेट यहाँ से इंटर हुआ, फिर उसका आउटलेट यहाँ से इंटर हुआ, लेकिन फिर ये आप देख रहे हैं यहाँ पे सक्शन आई नहीं है। मतलब क्या है, इधर से एक्चुअली इस साइड से सक्शन हो रहा है, यहाँ से सक्शन है, उसका आउटलेट फिर यहाँ से घुस रहा है, इसका आउटलेट ऐसे। तो यहाँ जो सक्शन है ना दो पार्ट में डिवाइड हो गया और दोनों साइड से घुस इंटर हो रहा है और फिर बीच से डिस्चार्ज निकल रहा है। ऐसा इसलिए करते हैं ताकि जो एक्सियल थ्रस्ट है वो बैलेंस हो पाए। इसके बारे में हम लोग बात कर लेंगे जब हम लोग एक्सियल थ्रस्ट के बारे में बात करेंगे। उसी तरह रियल इमेज देखिए, ये वर्टिकली स्प्लिट centrifugal compressor, देखिए यहाँ से ये स्प्लिट हो रहा है और यहाँ से नट बोल्ट खोलने से ये पूरा इस Rotor असेंबली बाहर निकल आएगा। तो ये जो है इसको BCL टाइप का centrifugal compressor बोलते हैं। कुछ कंप्रेसर जो पाइपलाइन कंप्रेसर भी होते हैं उसको PCL टाइप भी बोलते हैं। मोस्टली रिफाइनरीज पेट्रोकेमिकल में नहीं यूज होता है, नेचुरल गैस इंडस्ट्री में यूज होता है। तो इसके बारे में और डिटेल में बात करते नहीं करेंगे। तो इस वीडियो को यहीं पे स्टॉप करते हैं। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग हम लोग centrifugal compressor से रिलेटेड जो PNID है उसको डिटेल में समझेंगे, आ, उसका थर्मोडायनेमिक्स समझेंगे, एक स्टेज से ज़्यादा स्टेज की रिक्वायरमेंट क्यों होती है उसको समझेंगे, और उसमें क्या-क्या रहता है, जैसे सक्शन स्ट्रेनर रहता है, नॉकआउट ड्रम की ज़रूरत होती है, इंटरस्टेज कूलर की ज़रूरत होती है, क्या-क्या इंटरलॉक होते हैं, इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट पार्ट में बात करेंगे। फिर एक पार्ट में हम लोग एक्सियल थ्रस्ट के बारे में बात करेंगे, आ, उसमें हम लोग बात करेंगे सेंट्रीफ्यूगल पंप और कंप्रेसर में एक्सियल थ्रस्ट लगता है उसको कैसे बैलेंस करते हैं, एक्सियल थ्रस्ट कहाँ से जनरेट हो रहा है वो समझेंगे, और फिर कैसे बैलेंस होता है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो centrifugal compressor से रिलेटेड काफ़ी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे आपको। इससे रिलेटेड और क्या-क्या टॉपिक्स पे वीडियो चाहिए उसको आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।